Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। Ready start. हमारे विचार से नियंत्रण एक हित है जो एक विशिष्ट संख्या में शेयरों के धारण करने के उपरांत प्राप्त होता है और उसे पृथकतः अर्जित या अंतरित नहीं किया जा सकता है। प्रत्येक शेयर कंपनी के प्रबंधन में एक वोट का प्रतिनिधित्व करता है और ऐसा एक वोट कंपनी को नियंत्रित करने में प्रयुक्त किया जा सकता है। ऐसे विवादक के विषय में अवधारित करने और किसी निष्कर्ष पर पहुँचने की आवश्यकता का अत्यधिक महत्व है। जैसा कि इस न्यायालय ने steel authority of India limited एवं अन्य बनाम national union water front works एवं अन्य आदि के मामले में कथन किया है और निम्नवत अभिनिर्धारित किया कि सिद्धांत यह है कि यदि वह सरकार जो अपने अधिकारियों के माध्यम से काम कर रही है, कतिपय संवैधानिक परिसीमाओं के अध्यधीन थी, कोई फोर्टियरी सरकार जो किसी निगम के परिकरण या अभिकरण के माध्यम से कार्य कर रही है, को उसी के समान उन्हीं परिसीमाओं के अध्यधीन होना चाहिए। यह बताया जाता है कि अन्यथा इसे मूल अधिकारों की दक्षता में पर्याप्त क्षरण होगा, क्योंकि उस दशा में सरकार इसके ऊपर अपना नियंत्रण रखते समय किसी निगम के परिकरण या अभिकरण के माध्यम से अपने कार्य को करने की युक्ति अपनाकर मूल अधिकारों पर अध्यारोही होने में समर्थ हो जाएगी।
यह अवधारित करने के लिए कि क्या कोई प्राधिकारी बंदी प्रत्यक्षीकरण या अधिकार परीक्षा के सिवाय रिट अधिकारिता के अध्यधीन है अथवा नहीं, इस बात की परीक्षा की जानी चाहिए कि क्या कंपनी निगम राज्य का एक परिकरण अथवा अभिकरण है और क्या वह जनता के फायदे के लिए कारोबार चलाता है। क्या कंपनी की संपूर्ण शेयर पूंजी सरकार द्वारा धारित की जाती है? क्या इसका प्रशासन सरकार के द्वारा नियुक्त निदेशक बोर्ड के हाथ में है? और यद्यपि निदेशक बोर्ड सरकार के द्वारा नियुक्त हैं, क्या वह अपने कामकाज के निर्वहन में सरकारी नियंत्रण से पूर्णतः मुक्त है? क्या कंपनी एकाधिकार प्रास्थिति का उपभोग करती है? और क्या कंपनी के भीतर गहरा एवं व्यापक नियंत्रण विद्यमान है? अन्य बातें जिन पर विचार किया जा सकता है, ये हैं कि क्या कंपनी निगम द्वारा किए जा रहे काम सरकारी काम से निकटता से संबंधित हैं या सरकार का कोई विभाग कंपनी निगम को अंतरित किया गया है। और प्रत्येक मामले में प्रश्न यह हो सकेगा कि क्या ऐसे संचयी तथ्यों जो सिद्ध हैं के प्रकाश में कंपनी वित्तीय मामलों में कामकाज के रूप में और प्रशासनिक रूप में सरकार के नियंत्रण में है, उस दशा में जहाँ सरकार किसी कंपनी को वित्तीय सहायता उपलब्ध करा रही है, किंतु यह कैसे खर्च किया जाता है, इस पर कोई नियंत्रण निगरानी नहीं रखती, तब वह गहरा एवं व्यापक नियंत्रण के प्रयोग करने की परिधि में नहीं आएगा। यह नियंत्रण प्रश्नगत निकाय के लिए विशिष्ट होना चाहिए, न कि सामान्य प्रकृति का होना चाहिए। उसे गहरा एवं व्यापक भी होना चाहिए। अतः नियंत्रण मात्र विनियामक नहीं होना चाहिए। स्टॉप।